असलाम निक्रम बच्चों आज को मारा टापिक है A comparison between electric and gravitational forces अब आप जानते हैं comparison दो किसम के होते हैं या तो दो forces के दर्मियान हम similarities बताएंगे या हम दो forces के दर्मियान differences बताएंगे सबसे पहले हम similarities को discuss करते हैं जैसे का आपको याद होगा फस्ट में जब हमने chapter 4 में gravitational force के बारे में discussion की थी तो उसमें हमने थाबत किया था कि उसमें हम जो work calculate कर रहे हैं different parts की वज़ा से सब cancer क्या रहा था सेम आ रहा था तो उस वज़ा से हमने का था कि जो आपकी gravitational force है वो क्या एक conservative force है इसी तरह column force भी क्या एक conservative force है क्योंकि ये force भी path से क्या है अजाद है next similarity अब अगर आपको याद हो जब हमने दो charges के दर्मियान column force का formula त्यार किया था वो क्या था f is equal to 1 over 4 pi epsilon 0 q1 q2 over r square जो के बिल्लकुल similar है किस की तरह है gravitational force की तरह है उसका formula को याद होगा क्या था f is equal to g m1 m2 over r square अब इसमें गोर करें दोनों forces दो objects के दर्मियान है सिरुफ फरक इतना सा है कि ये दो charges के दर्मियान है वो दो masses के दर्मियान है उसका भी constant है इसका भी constant है इसी तरह अगर हम third इसकी similarity को देखें तो उसमें में क्या नज़र आएगा gravitation force भी follow करती है inverse के राखो और आपकी column force भी follow करती है inverse के राखो अब हम इनमें discuss करेंगे differences first difference अब ज़र आपने गोर कीजेगा जो आपका column force का constant है जिसको हमने k का symbol दिया था उसकी वहला आपको याद होगी हमने column लाव ने calculate क्या की थी 9 into 10 raise power 9 जबकि gravitational constant को अगर आपको याद हो आपने metric में first term में इसको read किया था उसकी value क्या थी 6.67 into 10 raise power minus 11 अब यहीं से difference note करें कि दोनों की value में जमीन आसमान का फरक है और यहां से मैं क्या नज़र आ रहा है कि जो electric constant है वो काफी ज़ाद काकतवर है as compared to gravitational constant के मकाबले में इसले जब दो charges के दिरमियान हम column force को बारे में discuss करते हैं तो वो बहुत strong होती है as compared to gravitational force के मकाबले में अब इनके next difference को हम देखते हैं याद अखिएगा column force हम पीछे पढ़के आई हैं वो दोनों भेवे रखती है attractive की भी और repulsive की depend करेगा charges की types की है अगर तो same charges है तो आप जानते क्या होगा repel होगा अगर opposite charges होगे तो क्या होगा attract होगा जबकि gravitational force का एक ही तरीका कार है वो क्या है attract करने का gravity कभी भी किसी object को repel नहीं करती तो ये इनमें दूसरा difference हो गया तीसरा सबसे important difference gravitational force याद अखी आप medium से अजाद होती है आप जमीन पर खड़े हो जाएं या आप उसी जमीन के उपर कोई sheet रखे उसके उपर खड़े हो जाएं या पानी में खड़े हो जाएं जमीन के उसी लेवल पर रहते हुए तो आपके gravity का behavior क्या होगा? same होगा जबके दो charges के दरमयान अगर medium change हो जाए like space है, mika है, benzine है, water है, air है तो दो charges के दरमयान जो column force है उसकी value पे बहुत ज़्यादा असर पड़ता है इस से इसाबत यह हुआ जो column force है, वो medium dependent है जबके जो gravitation force है वो medium से क्या अजाद है तो मैं अमीद करता हूँ यह आपको एक असान सा comparison electric and gravitation forces के दरमया समझा गया होगा अलाफिस बेटा